आज एक बढ़िया आईटी सेक्टर के शेयर को गिरता देख, आज और कल काफ़ी गिरा, मेरे मुंह से एक ही गाना निकला, क्या से क्या हो गया बेवफा इस बाजार में, अभी तो काटा था 52 वीक हाई और अब तू कहाँ है, नीचे को कितना जाएगा बेशरम, जाना तूने कहाँ है, मारेगा सबको तू गिर गिर के, बेवफा मार दे। <laughs> बुरी तरह से भाई साहब ये शेयर गिर गया साला। अभी बनाया था इसने सितंबर के 21-22 को अपना 52 वीक हाई, और मैं इसमें से निकला भी था, मैंने एक लॉट काटा था। अब मैं आपसे पूछता हूँ, गेस करिए, मैंने हिंट इतने सारे दे दी, आईटी का शेयर 52 वीक हाई भी बनाया, आप बताइए मैं किस शेयर की बात करूँ। अगर आपने शेयर को पहचान लिया, वीडियो को पॉज करिए और कमेंट में शेयर का नाम लिखिए। और आप भी किसी शेयर के बारे में चर्चा करना, करना चाहें तो उसका नाम फटाफट कमेंट में लिखिए, मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ और मुझे जो शेयर अच्छा लगेगा, ठीक लगेगा, उसकी चर्चा भी करूँगा।
शेयर बाजार बहुत ही खतरनाक जगह है, यहाँ एक भूल ही फाइनेंशियल तबाही के लिए काफ़ी है। मैं केवल एजुकेशनल वीडियोस ही बनाता हूँ, मैं कोई बाय सेल recommendation नहीं देता हूँ। चर्चा किए गए स्टॉक उदाहरण के लिए हैं और खरीदने या बेचने की कोई recommendation नहीं है। मेरा ये मानना है कि शेयर बाजार में निवेश किसी के कहने पर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने रिस्क एपेटाइट और जानकारी के हिसाब से करना चाहिए। सदा याद रखें, जिसने ली टिप उसकी हुई डिप।
शेयर बाजार में निवेश जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें। हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show mkjtalks4investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप भाई? जिस तरह का बाजार का मूड माहौल हो रहा है, बहुत सारे अच्छे शेयर्स अच्छे रेटों पे उपलब्ध हैं। बच्चे कहते हैं कि सर जब किसी अच्छे शेयर में गिरावट हो तो आप उस स्टॉक की चर्चा करा करें। हम जानते हैं आप बाय सेल का कोई recommendation नहीं देते, पर आप चर्चा कर दिया करें ना, ताकि हमें पता चल जाए वो स्टॉक क्या है, फिर हम अपनी रिसर्च के हिसाब से उसमें निवेश करना है नहीं करना है, इसका फैसला करेंगे। ऐसा मुझे स्टूडेंट्स बोलते हैं और वो इसलिए बोलते हैं कि यही बात मैं उनको बोलता हूँ। तो मैं एक बार फिर से बोल दूँ,
मैं आपके साथ एक अच्छे स्टॉक की चर्चा करने वाला हूँ। अच्छा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अच्छे सेक्टर को बिलोंग करता है, nifty 50 का पार्ट है, इस वक्त गिरा हुआ है, पर मेरी तरफ से कोई बाय सेल recommendation नहीं है क्योंकि अभी गिरावट के दौर में तो और भी गिर सकता है। यानी स्टॉक की हम चर्चा करेंगे, उसको खरीदना है, नहीं खरीदना है, अभी खरीदना है, गिरने पे खरीदना है, बढ़ने पे खरीदना है, ब्रेक डाउन पे खरीदना है, ब्रेक आउट पे खरीदना है, वो सब निर्णय आपके हैं, वो फैसला आपका है। और मैं तो आपके साथ केवल स्टॉक की चर्चा कर रहा हूँ। और स्टॉक का नाम बढ़िया स्टॉक है और इसका जो नाम है वो है, मैं लेके चलता हूँ आपको, स्टॉक का नाम है टेक महिंद्रा। अभी रिसेंटली इसने स्टॉक ने 1200 से ऊपर का लेवल क्रॉस किया था और मैंने अपनी एक कॉल को स्क्वायर ऑफ किया था, डिलीवरी दी थी, शेयर्स बेचे थे और उसके बाद जो है ये शेयर में अच्छी गिरावट देखने को मिली है। मैं 1200 बोल गया, 1300 का लेवल, ये देखिए आप यहाँ देखेंगे, इधर देखिए 1300 लेवल इसने यहाँ पे क्रॉस किया था इस, इस दर के करीब यहाँ पर। और ये बात है बहुत दूर की नहीं है, 20 सितंबर के आसपास, यानी करीबन 10-15 दिन पहले इसने एक अच्छा हाई बनाया था। उसके बाद से ये स्टॉक गिर रहा है और अपने 50 डेज मूविंग एवरेज के नीचे आ गया। जो पीली वाली लाइन देख रहे हैं ये इसका 50 डेज मूविंग एवरेज है और जो ब्लैक लाइन देख रहे हैं वो 200 डेज मूविंग एवरेज है। अब ये अपने 50 डेज मूविंग एवरेज के नीचे आ गया। जब कोई शेयर 50 डेज मूविंग एवरेज के नीचे आ जाता है तो इसका मतलब होता है कि वो शॉर्ट टर्म बेयरिश हो गया, और 200 डेज मूविंग एवरेज के नीचे चला जाए डिसिसिवली तो फिर वो लॉन्ग टर्म बेयरिश हो जाता है। इस वक्त स्टॉक में जो आप नज़रें मारेंगे तो शॉर्ट टर्म बेयरिशनेस के साफ पोजीशन नज़र आ रही है। स्टॉक की अच्छी बात यह है कि इसका जो डिविडेंड पेइंग है, पे आउट है, वो 75% से ज़्यादा का है और कंपनी की जो है पिछले पाँच सालों में जो सेल्स है वो थोड़ी पुअर है। अब कंपनी की वैल्यूएशन की बात करें तो कंपनी का मार्केट वैल्यूएशन एक लाख सोलह हज़ार नौ सौ सैंतीस करोड़ का आज के शेयर्स के भाव पे। आज शेयर 1200 के जस्ट नीचे बंद हुआ है। 52 वीक हाई जैसे मैंने अभी चर्चा की थी तेरह सौ बीस रुपये का, जो इसने अभी कुछ महीने दिनों पहले ही सितंबर के दौरान यहाँ पर इस लेवल पे इन दिनों यानी करीबन 21, 20, 21 सितंबर के आसपास इसने अपना हाई टच किया था और वहाँ से फिर ये लगभग एक सौ बाईस रुपये की करेक्शन ले चुका है। इसकी डिविडेंड यील्ड अच्छी है, पौने तीन परसेंट के आसपास है। बुक वैल्यू दो सौ सत्तासी है, book to price ratio relatively चार, साढ़े चार, पौने पाँच का हो जाता है, जो थोड़ा सा हायर साइड पे। कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बाईस परसेंट है, रिटर्न ऑन इक्विटी सत्रह परसेंट है, जो अच्छा स्टॉक पीई रेशियो जो है कंपनी का वो लगभग छब्बीस पॉइंट सात का है।
अब अगर आप देखेंगे कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स, अगर आप देखेंगे, आप सिर्फ ईपीएस पे नज़र मारें, कंपनी की क्वार्टरली परफॉर्मेंस ठीक है, लेकिन अगर आप देखेंगे जून 23 का ईपीएस खासा गिर गया था जून 22 के मुकाबले। जून 22 में था ग्यारह पॉइंट चौंसठ, जो गिर के सात रुपये दस पैसे हो गया था। उससे पहले हालात फिर भी ठीक थे, पर ओवरऑल जो है हालात ख़राब हो गए। अगर आप देखेंगे इसका ट्वेल्व मंथ्स का ईयरली ईपीएस, तो पिछले कई सालों से, यानी मार्च पंद्रह दो हज़ार पंद्रह से बात कर रहा हूँ, इसका ईयरली ईपीएस हाईएस्ट था मार्च 2022 में, जो सत्तावन रुपये सत्ताईस पैसे था। फिर ये मार्च 2023 में सेकंड हाईएस्ट है, जो गिरकर उनचास रुपये साठ पैसे हो गया। अब ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का ईपीएस पैंतालीस रुपये दस पैसे है, यानी स्टॉक जो है थोड़ा सा इसका ईपीएस गिरता जा रहा है, जिसके चलते अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में करेक्शन देखने को भी मिली है। कंपाउंड सेल्स ग्रोथ जो है पिछले तीन साल की तेरह परसेंट है, पाँच साल की बारह परसेंट है, दस साल की तेईस परसेंट और ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ की जो सेल्स ग्रोथ है वो चौदह परसेंट है। प्रॉफिट कंपाउंड ग्रोथ बहुत अच्छी है, पर ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ की नेगेटिव है, जिसके चलते स्टॉक ने कम परफॉर्म किया है। स्टॉक में अगर आप बोरोइंग देखेंगे ना के बराबर है, यानी जितना इसका शेयर कैपिटल और रिजर्व्स है उसका टेन परसेंट के आसपास ही बोरोइंग है, यानी बोरोइंग कंपनी की काफ़ी रीजनेबल ना के बराबर ही मानी जाएगी। अब अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो जो प्रमोटर्स है, इसका प्रमोटर महिंद्रा ग्रुप है, उसके पास लगभग इसके पैंतीस परसेंट शेयर है। एफ आई के पास इसकी बहुत बड़ी होल्डिंग है, छब्बीस परसेंट की है, और एफ आई की आप होल्डिंग देखेंगे जून तेईस के मुकाबले सितंबर तेईस में बड़ी है। और यही बात डी आई की होल्डिंग के लिए भी है। डी आई की होल्डिंग भी जून तेईस के मुकाबले सितंबर 2023 में बढ़ी है, और वो भी छब्बीस पॉइंट आठ छः से बढ़कर सात परसेंट हो गई है। और पब्लिक ही ऐसा शिकार है जिसकी होल्डिंग लगातार गिर रही है। अगर आप ध्यान से गौर करेंगे, सितंबर 2021 से आज तक की पब्लिक की सबसे कम होल्डिंग सितंबर 2023 में आई है। और अगर आप डी आई की देखेंगे, इस दौरान की डी आई की हाईएस्ट होल्डिंग सितंबर 2023 में आई है। एफ आई की हाईएस्ट होल्डिंग नहीं है, पर उन्होंने जून 2023 के मुकाबले अपनी होल्डिंग को बढ़ाया। अब इसी होल्डिंग को आप ईयरली बेसिस पे अगर देखते हैं तो आप पाएंगे पब्लिक की होल्डिंग जो है अपने लोअर लेवल्स के आसपास है, और डी आई की तो बहुत ज़्यादा होल्डिंग है, ऑल टाइम हाई वाली बात हो गई है, 2017 से आज तक इतनी होल्डिंग नहीं देखी थी। एफ आई की होल्डिंग रिलेटिवली अगर आप देखेंगे तो लोएस्ट लेवल पर है इस पीरियड में। अगर आप देखें, एफ आई ने काफ़ी बिकवाली की है ना, तो लगता है सारा माल डी आई ने खरीद लिया, क्योंकि पब्लिक का माल भी इसमें कम हुआ है। तो ये सारी चीज़ चीज़ आपके पास शेयर ठीक ठाक लगता है, पर देखिए बेटा शेयर बाजार है, जब कोई चीज़ गिरती है तो इतना नीचे गिर जाती है, इतना नीचे गिर जाती है कि मामला ख़राब हो जाता है। एक डाइवर्सिफाइड कंपनी है आईटी सेक्टर की, और बहुत ज़्यादा इसके application development, maintenance, consulting, enterprise business solution का ये काम करती है। इसको अपना बड़ा बिजनेस बाहर के देशों में आता है।
हालांकि यहाँ नहीं दिया हुआ है, इस वक्त दिख नहीं रहा है, पर मेरा मानना है इसको अमेरिका से भी काफ़ी बिजनेस मिलता है, तो जिसके चलते अमेरिकन इकोनॉमी टाइट दौर से गुजर रही है, तो इस पर उस चीज़ का प्रभाव है। ईयरली अगर पोजीशन देखेंगे तो स्टॉक ने बहुत ज़्यादा जहां गिरावट बनाई थी यहाँ पर, उसके बाद से काफ़ी रिकवरी स्टॉक ले चुका है, पर अभी जो रिसेंट हाई बनाया था उससे वापस काफ़ी नीचे आ गया है, थोड़ा इसमें कमज़ोरी देखने को मिल रही है। अब एक DISCLAIMER दे दूं, इस स्टॉक के अंदर मेरी बहुत ज़्यादा होल्डिंग है, मुझे याद नहीं है पर चार पाँच छः लॉट भी हो सकते हैं। फ्यूचर भी इसके मेरे पास बड़े खड़े हुए हैं, पुट्टे भी अग्रेसिव बेची हुई हैं, यानी आप मान के चलिए कि कम से कम दस लॉट का मोटा मोटा काम इस स्टॉक्स में मेरा चल रहा है। तो देखिए मेरा स्टॉक में इतना काम है, इतनी होल्डिंग है, तो ऑब्वियसली मेरे बायस होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो मेरी बात पे भरोसा मत करिए, मैंने आपसे चर्चा की है, आप अपनी रिसर्च करिए, अपने रिस्क एपेटाइट को पहचानिए और उसके बाद आपको जब ठीक लगे इस शेयर को आप इन्वेस्ट करिए, और आपको ठीक ना लगे तो टाटा बाय बाय कर दीजिए। अरे भाई और भी शेयर हैं ज़माने में। <laughs> चलिए अब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं भाई शेयर बाज़ार में क्या चल रहा है। अगर आज आप देखेंगे तो भारतीय बाज़ारों का प्रदर्शन बड़ा ही सॉलिड सा रहा। आप देखिए भारतीय बाज़ारों ने आज काफ़ी समय का एक हाई बनाया। देखिए कितने दिन का हाई बनाया। यहाँ से इस कैंडल के बाद अगर आप जितनी भी कैंडल देख रहे हैं उसका हाईएस्ट इसने आज टच किया है। आप गिन लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह कैंडल्स लगभग, यानी अट्ठारह कैंडल मतलब लगभग एक महीने का इसने हाई जो है आज बनाया है nifty 50 ने। कमाल है, कमाल है, ये कैसा हमारा निफ्टी का धमाल है। एमएसीडी चार्ट पे बुलिश क्रॉसओवर स्ट्रांग हो रहा है और आरएसआई अच्छे लेवल पे छप्पन पर आ चुका है। अब आप कहेंगे सर ये तो आपने बता दिया भारतीय बाजारों का, जरा इसका डेटा भी समझाएं। भाई भारतीय बाजारों का आज का परफॉर्मेंस अच्छा था। पिछली क्लोजिंग भारतीय बाजारों की थी उन्नीस हज़ार सात सौ इकतीस पर, आज की क्लोजिंग थी उन्नीस हज़ार आठ सौ तैंतालीस पर। ओपनिंग बाजार खुलता है उन्नीस हज़ार आठ सौ तैंतालीस पर, यानी एक सौ दस पॉइंट ऊपर, फिर ऊपर की रेंज में घूमता रहता है, यहाँ एक पीक बनाता है उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास के लपेटे का, बहुत बढ़िया, यानी लाइफ टाइम हाई से मुश्किल से साढ़े तीन सौ पौने चार सौ पॉइंट पीछे रह जाता है। फिर पता नहीं यहाँ इसको क्या होता है, इसको जैसे बम सा फटता है, धड़ाम से नीचे गिर जाता है और एक बॉटम बनाता है उन्नीस हज़ार सात सौ पचहत्तर का। इस वक्त मुझे लगता है ये वो समय था जब यूरोपियन बाजार खुल गए थे, तो यूरोपियन बाजार कुछ ठीक नहीं चल रहे थे, उसके चलते बाजार में गिरावट देखने को मिली, फिर थोड़ी रिकवरी लेता है। अल्टीमेटली उन्नीस हज़ार आठ सौ ग्यारह के लपेटे में अस्सी पॉइंट चढ़कर पॉइंट फोर परसेंट की तेजी के साथ बंद होता है। अब इसमें अगर हम कैंडल की बात करते हैं ना, अगर आप कैंडल देखेंगे कैंडल जो आज की बनी है लाल, लाल कैंडल होती है बेरिश कैंडल, इसका मतलब होता है जहां बाजार खुला था उससे नीचे बंद हुआ, पर कैंडल कल के मुकाबले बहुत ज़्यादा ऊपर गई है, कल की क्लोजिंग से बहुत ज़्यादा उसने आज पीक बनाया। तो ओवरऑल कैंडल जो है बुलिश है और इस को वी शेप रिकवरी की तरह वो इस वक्त काम कर रही है। अब थोड़ा सा इसको हम अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों से कंपेयर कर लेते हैं तो थोड़ा आपको पता चलेगा। आज जो माहौल था, जैसा मुझे मैं बीच बीच में देखता रहता हूँ सारे अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार, तो मुझे याद है कि आ, हमारे एशियाई बाज़ारों ने धमाल मचाया। सारे एशियाई बाज़ार बड़े अच्छे तेज़ी के साथ बंद हुए। एक आधी इंडेक्स था मुझे याद है जो लाली लाली में बंद हुआ, देखिए मैं बता देता हूँ, एक इंडेक्स था वो भी नहीं, ताइवान वेटेड तो बंद है, ताइवान का इंडेक्स कुछ ठीक से नहीं आता यहाँ पर। बाकी सारे इंडेक्स में भरपूर तेज़ी थी, बड़ी तेज़ी सवा परसेंट की निकई 225 यानी जापान में देखने को मिली, एक परसेंट के लपेटे हांगकांग, कॉस्पी ये सब बाजार तेज़ थे, चाइनीज़ बाजार सारे तेज़ थे और ऑस्ट्रेलिया आधा परसेंट तेज़ बंद हुआ। पर उसके बाद यूरोपियन बाजारों में कमजोरी दिखाई दी। लंदन जरूर आधा परसेंट से ज़्यादा तेज़ है, मोएक्स आधा परसेंट से कम तेज़ है, इसके अलावा सारे बाजार गिरे हुए हैं। स्टॉकहोम में सबसे बड़ी गिरावट एक परसेंट की है और स्विट्जरलैंड भी पॉइंट सिक्स वन परसेंट बंदा है, बाकी सभी बाजार आधा परसेंट से कम गिरे हुए हैं। अब अगर हम चलते हैं यूएस की तरफ, तो यूएस में कोई हालात अच्छे नहीं है। यूएस के हैं चार इंडेक्स, जिसमें से स्मॉल कैप 2000 को तो लग गई है आग, वो तो एक परसेंट से ज़्यादा है तेज, बाकी सब मरे पड़े हैं, आधे परसेंट से कम गिरे पड़े हैं। और आपका ब्राज़ील और कनाडा हल्के फुल्के हरियाली में नजर आ रहे हैं, यानी कोई संकेत ढंग से बाजारों से मिल नहीं रहा है, कोई सब अपनी डफली अपने राग की तरह चल रहे हैं, कभी भी पलटी मार लेते हैं, कभी ऊपर कभी नीचे, ये सब चल रहा है। हमास और इसराइल के युद्ध के चलते मामला थोड़ा सा गंभीर है। आइए अंतर्राष्ट्रीय इंडिकेटर्स की तरफ देखते हैं, उससे हमको ये पता चलेगा कि भैया क्या पोजीशन है हमारे अंतर्राष्ट्रीय इंडिकेटर्स की। यूएस डॉलर बड़ा है जो नेगेटिव है, क्रूड हल्का सा गिरा है पर ओवरऑल हायर लेवल पे है, नेगेटिव है, रुपया हायर लेवल पे है, नेगेटिव है, और टेन ईयर ट्रेजरी यील्ड को तो साली आग लग गई है, 16, 17, 18 साल तक नहीं कितने साल के हाई पर पहुंच गई है, 4.817। मेरे को तो याद नहीं, 16 साल पहले तो मैं ट्रैक भी नहीं करता था, इतनी बड़ी टेन ईयर यील्ड यूएस की कभी देखने को नहीं मिली है। इतनी बड़ी हाई यील्ड तो हमने कोरोना काल में भी नहीं देखी थी। तो आग लगी है, आग लगी है यूएस टेन ईयर ट्रेजरी यील्ड में आग लगी है। इसके मुकाबले हमारा मार्केट मूड जो है सुधरा है और लगातार चार दिनों से ग्रीड के नशे में घूम रहा है। उस अगर आप देखेंगे यहाँ से यहाँ तक, अगर आप देखेंगे इधर पर जितना भी डाटा दिया हुआ है ज़्यादातर ग्रीड है, फिर ग्रीड फियर ग्रीड फियर चलता रहा। अब लगातार चार दिन से ग्रीड के मूड में, अगर मूड मॉल ठीक रहा तो एक्सट्रीम ग्रीड भी देखने को मिल सकता है। अब इसके मुकाबले अगर आप बात करेंगे अपने एफ आई की बदल गए सलमा, बड़े दिनों के बाद इन्होंने जो बदल गए बलमा, सलमा नहीं होता जी, बलमा, बड़े दिनों के बाद हर सेक्टर में नेट खरीदारी की है इन्होंने। 270 करोड़, पैंसठ तिरसठ करोड़ वैसे तो कि कैश सेगमेंट में, इंडेक्स फ्यूचर में चार सौ चौंसठ और स्टॉक फ्यूचर में बयालीस सौ करोड़ के आसपास की खरीदारी, लगभग तीन हज़ार का बड़े दिनों के बाद एक खरीदारी दिखाई है। और आज एक ऐसा बड़े दिनों बाद दिन देखने को मिला है जब एफ I D H दोनों भाइयों ने <coughs> मिलकर गाना गाया, साथी हाथ बढ़ाना साथी रे, एक अकेला थक जाएगा मिलकर जोर लगाना। तो दोनों ने मिलकर जोर लगाया और कुल मिला के दोनों ने खरीदारी करी, पौने चार सौ करोड़ की नेट खरीदारी आई और बाजार हरियाली के आंचल में समा गया। अब अगर हम बात करें एफ आई की लॉन्ग की, तो एफ आई की लॉन्ग अब इन, इंडेक्स के अंदर लगभग उनतीस आ गई है बड़े दिनों के बाद का, यानी कि यहाँ से अगर आप देखेंगे इधर इतने लेवल का हाईएस्ट लेवल उसने आज अचीव किया है। और बड़े दिनों के बाद यहाँ से देखिए सैंतालीस तो साल देखने को ही नहीं मिला था, यहाँ इतने इतने दिनों के बाद आज स्टॉक की जो एफ आई की लॉन्ग है सैंतालीस के ऊपर गई है, नहीं तो लगातार सैंतालीस के नीचे चल रही थी। तो आज अगर दोनों डेटा को हम देखते हैं एफ आई की लॉन्ग इंडेक्स में और स्टॉक में, तो आप मानेंगे कि बड़े दिनों का यानी दस दस आठ आठ बारह बारह दिनों का हाईएस्ट पकड़ने की कोशिश कर रही है। ऐसा लग रहा है जैसे ये रुख बदलने की कोशिश कर रहे हैं, पर ये हैं बड़े कमीने हैं, <laughs> कभी भी ये फिर गिरना शुरू कर देंगे क्योंकि इनका भरोसा कुछ है नहीं। अब देखो आज बीपीसीएल बड़ा दिल था इस साले स्टॉक के ऊपर, पता नहीं इसका नसीब ही फूटा हुआ है, कई बार देखता हूँ फिर छोड़ देता हूँ। तो आज ये खैर हाईएस्ट टॉप गेनर था ये, power grid, S B I, H D F C life, coal India और ये सब शेयरों में अच्छी तेज़ी देखने को मिली। या टॉप सेवन शेयर सवा परसेंट उससे ज़्यादा तेज थे। और जो अगर आप गिरने वाले शेयर देखेंगे तो आज गिरावटें ज़्यादा नहीं थी, क्योंकि टॉप सेवन में सबसे कम ओ एन जी सी गिरा था ना के बराबर पॉइंट वन सिक्स। टाटा मोटर की आज लुंगी खुल गई, सुबह तो तेज खुला बाद में गिर गया। वैसे मुझे पर्सनली लगता है, हालांकि ये मेरा ओपिनियन है, साला गलत भी हो सकता है, उल्टे मुंह भी पड़ सकता है, मर भी सकता है, कुट भी सकता है। इस बार ये सात सौ काटेगा और साढ़े सात सौ के आसपास से कहीं फिर रफ्तार बनाने की कोशिश करेगा। अब पता नहीं, बाकी गलत भी हो सकता है। लार्सन टुब्रो भी अच्छा गिरा हुआ था, यूपीएल गिरा हुआ था, इंडसइंड बैंक की भी आज धुनाई पुनाई हो रही थी। इस चार्ट को तो हमने डिस्कस कर लिया यहाँ पर इस वाले को। अब ऑप्शन चेन की बात करें तो अब तो एकदम बदल जाता है। उन्नीस हज़ार आठ सौ ग्यारह बाजार बंद हुआ, उन्नीस हज़ार आठ सौ पे हल्की सी कॉल राइटिंग कम हुई और पुट राइटिंग डबल हो गई है। यानी पुट राइटर्स का कॉन्फिडेंस यहाँ बढ़ा है और कॉल राइटर्स का कॉन्फिडेंस घटा नहीं है, हल्का सा चरमराया है, यानी हल्का सा शेकअप हुआ है, तभी उन्होंने हल्की सी पोजीशन कम किया, लेकिन अभी भी उनकी पोजीशन पुट राइटर से ज़्यादा है। लेकिन उन्नीस नौ सौ पे देखेंगे कॉल राइटर्स बीस हज़ार पर पागलों की तरह बढ़ गए हैं, ऊपर के लेवलों पे कम हो गए, यानी कहीं ना कहीं बाजार में उनका कॉन्फिडेंस कम हुआ और पुट राइटर्स की फौजें हर लेवल पे बहुत तेज़ी से बढ़ रही हैं।
तो यानी ये आपको तेजी का इस तरफ इशारा करता है। बाकी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। मंथली भी देखो आज पोजीशन चेंज हुई है, मंथली फिर उन्नीस पाँच सौ पर जाकर बाजार का पुट का ओपन इंटरेस्ट हाईएस्ट हो गया और कॉल का तो वहीं बीस हज़ार पे और मैक्सिमम पेन उन्नीस हज़ार सौ पे और बढ़ गया, यानी उन्नीस हज़ार आठ सौ के लेवल को बहुत ज़्यादा मजबूती मिल गई है। पीसीआर में बढ़ोतरी देखने को मिली है, यानी कहीं ना कहीं पुट राइटर्स कॉल राइटर्स के ऊपर हावी होने की कोशिश कर रहे हैं, हावी हुए नहीं है, होने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, मंथली वाले पे तो थोड़ा हावी है। अब अगर निफ्टी बैंक की बात करूँ तो भाई साहब कमाल है, कमाल है, ये भी आधा परसेंट के लपेटे में, यानी पूरा आधा तो नहीं, पॉइंट फोर टू परसेंट बढ़कर बंद हुआ। कल चौवालीस हज़ार दो सौ पच्चीस पर बंद हुआ था, यहाँ से आज लगभग साला सवा पौने चार सौ पॉइंट की तेजी के साथ खुलता है और चौवालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे के लपेटे का हाई बनाकर फिर वहाँ से गिर के मर के यहाँ पे बॉटम बनाता है चौवालीस हज़ार तीन सौ छत्तीस की, फिर हल्की रिकवरी लेता है, अल्टीमेटली चौवालीस हज़ार चार सौ नौ पर एक सौ तिरासी पॉइंट बढ़कर पॉइंट फोर टू परसेंट की तेजी के साथ बंद होता है। आज का स्टार परफॉर्मर था कोटक महिंद्रा एच डी एफ सी में, इनकी वजह से इंडेक्स चढ़ा ये। अगर ये दोनों मर लेते ना तो बाजार गिर जाता, क्योंकि ये यहाँ के दिग्गज बैंक है। आज गिरने वालों में छोटे बैंक ही थे, जैसे आपका Bandhan bank, A U small, Federal bank और थोड़ा सा इंडस इंड बैंक जो हल्का सा बड़ा है मीडियम साइज का, वो भी गिरा हुआ था। अब आप बात करें इसकी की तो अब जैसे ये ए से फॉल बना रहा था, अब ये थोड़ा सा ऊपर हुआ है, यानी आप देखेंगे कुछ कंसोलिडेशन के मूड में, इसको समझ में नहीं आ रहा है। ये आज भी टू ट्वेंटी डेज मूविंग एवरेज और फिफ्टी डेज, ट्वेंटी डेज काली वाली है, फिफ्टी डेज पिंक वाली है, उनसे कम है, नीचे है, तो ये थोड़ा कमजोर ज़्यादा है। निफ्टी बैंक की बात करेंगे ना तो वो ट्वेंटी और फिफ्टी दोनों से बहुत ऊपर चला गया और मिडल बोलिंजर बैंड के अंदर आज की पूरी कैंडल का बॉडी विक सब है, यानी इसमें मजबूती ज़्यादा है nifty 50 में मुकाबले निफ्टी बैंक की, क्योंकि Nifty bank lower Bollinger band में फंसा हुआ है, तो इसकी मुसीबत ज़्यादा है। हालांकि इसमें बुलिश क्रॉसओवर बना भी नहीं है, उसमें बन चुका है और इसका आर एस आई पचास से नीचे, तो निफ्टी बैंक डेफिनेटली चार्ट्स के ऊपर nifty 50 के मुकाबले कमज़ोर है। और ये ही चीज़ कुछ ऑप्शन चेन में भी नज़र आ रही है, क्योंकि ऑप्शन राइटर्स ने आज तिरतालीस हज़ार के लेवल पर, तिरतालीस पाँच सौ के लेवल पे, हालांकि चौवालीस हज़ार पे भी बढ़े हैं, पर मैक्सिमम पेन उनका तिरतालीस हज़ार पे चला गया है और कॉल राइटर्स का भी मैक्सिमम पेन पैंतालीस हज़ार से हटकर चौवालीस पाँच सौ पे आ गया। यानी कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स दोनों अपना मैक्सिमम पेन नीचे की तरफ ले जा रहे हैं, यानी बाजार में गिरावट के संकेत नज़र आ रहे हैं, ऐसा Option चेन एनालिसिस कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूं, और इसको कंफर्म कर रहा है पीसीआर। पीसीआर 0.8 से गिरकर 0.71 हुआ। आज है साहब ट्यूसडे, कल इसकी वीकली एक्सपायरी है, इसलिए इसमें कमजोरी नजर आ रही है। और जो मंथली पीसीआर है वही पॉइंट नाइन वन पे बटा हुआ है। अब आप कहेंगे सर आपने क्या किया? मैंने प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामनाओं से लगभग छत्तीस हज़ार सात सौ का मुनाफा कमाया। आज मैंने काफ़ी गेम खेले, आज मैंने कई अग्रेसिव ट्रेड किए जिनको मैं ओपन बैरल के ट्रेड कहता हूँ। उसमें मैंने एक फ्यूचर कॉल स्ट्रेटेजी लगाई, दो फ्यूचर बाय किए, एक मैंने कॉल सेल की, छः मैंने स्क्वायर ऑफ किए, एक मैंने इंट्राडे किए, यानी ढेरों काम किए।
पर्ल जो मेरे थोड़े एग्रेसिव यहाँ पे होते हैं, वहाँ पे एक कॉल बेची, दो स्क्वायर ऑफ किए, तेरह आठ सौ का मुनाफा कमाया। प्लेटिनम रूबी जिनको मैं सेफ एरिया कहता हूँ, वहाँ पर एक मौका दे के कॉल बेची, एक स्क्वायर ऑफ किया और छोटा मुनाफा यहाँ भी कमाया। आया देखिए मैंने क्या किया, टाटा मोटर को पहले मैंने सुबह सुबह आते ही स्क्वायर ऑफ किया और पिचहत्तर हज़ार पिचहत्तर सौ तिरानवे यानी कि लगभग छिहत्तर सौ रुपये का प्रॉफिट कमाया। फिर बिल को भी मैंने, बेल को भी सुबह सुबह स्क्वायर ऑफ किया, तेरह हज़ार एक हज़ार एक सौ नौ का कमाया। फिर एम एन एम की पुट को स्क्वायर ऑफ किया, बारह हज़ार छः सौ कमाया। फिर मैंने टाटा कम्युनिकेशन के एक लॉट को स्क्वायर ऑफ किया जिसमें अट्ठारह सौ रुपये ही सारे कमाए। फिर टाटा पावर को मैंने खरीद बेच किया, उसका इंट्राडे कर दिया, इसमें कितने बचे थे?
तीन तीन हजार।
हम्म तीन हज़ार के आसपास इसमें मेरे को बचे थे। मैंने एक बजकर दो मिनट पे खरीदा, एक बजकर इक्कीस मिनट पे काट दिए, थोड़ा सा प्रॉफिट ही कमाया। फिर टाटा पावर की मैंने कॉल बेच रखी थी, इसको स्क्वायर ऑफ करके इसमें भी लगभग बारह सौ रुपये कमाए। तो ये थे। और एक एल आई सी हाउसिंग की काफ़ी दिनों से कॉल बेची हुई थी, अब काफ़ी रेट कम आ गया था, मैंने कहा काट साले को, और इसमें भी छः हज़ार रुपये कमाए। तो ये थी सारी कहानी, सारी स्टोरी, सारी कहानी किससे जो मैंने आपको सुना दी। अब मैं आपको बता दूं, DISCLAIMER दे दूं, ये सब बातें मैं एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से आपके साथ शेयर करता हूं। मेरा कोई ऑब्जेक्टिव ये नहीं होता किसी को, क्योंकि मेरा मानना है जिसने ली टिप उसकी हुई डिप। मैं आपको जितनी भी बातें बताता हूँ नॉलेज और इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए बताता हूँ। मेरे से कोई पूछता भी सर हम ये शेयर खरीद लेने के बोला अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से ट्रेड करो, किसी से पूछ के मत ट्रेड करो। अगर आप भी सीखना चाहें मेरे वीडियोस और डेमोज के द्वारा तो मेरे व्हाट्सएप के स्टूडेंट बन सकते हैं। फ़ोन नंबर है सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven. और मेरी टीम को यहाँ पे कॉल करके आप अपना DMAT Account भी खुलवा सकते हैं, जिसमें वो आपका पूरी हेल्प करती है, पूरी आपको नॉलेज केवाईसी करने में मदद करती है। इसके अलावा मेरा Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको ज्वाइन करिए। इसी के साथ साथ अगर आप यूट्यूब पे स्टूडेंट बनना चाहें तो मेंबरशिप सेक्शन में जाके बन सकते हैं। इसी के साथ साथ bye bye, God bless you, happy investing. आप stock market के बेताज बादशाह बने।